भाजपा के सभी कार्यकर्ताओं की ओर से मीडिया के हमारे सभी मित्रों को, देशवासियों को साल 2019 की हार्दिक शुभकामनाएँ, अभिनंदन, बधाई। एक कार्यकर्ता के नाते आज मैं और हमारे राज्यसभा के सांसद, मीडिया सेल के कन्वीनर यहाँ उपस्थित हुए हैं देश की जनता को कांग्रेस के एक ऐसे विशाल षड्यंत्र के संदर्भ में संबोधित करने जो कांग्रेस की कुनीतियों को परिभाषित करता है। आज नए साल के इस नए दिन में हम सब समय के उस कालचक्र को देख रहे हैं जिसके अंतर्गत साल 2010 में कांग्रेस के लीडरशिप के आदेश पर तब के गुजरात के गृहमंत्री, वर्तमान में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह को एक राजनीतिक षड्यंत्र के अंतर्गत कांग्रेस के नेतृत्व ने प्रताड़ित करने का दुस्साहस किया। पूर्ण ज़िम्मेदारी के साथ भाजपा के कार्यकर्ता आज राष्ट्र की जनता को बताना चाहते हैं कि साल 2010 में कांग्रेस के नेतृत्व के आदेश पर सीबीआई ने अमित शाह को एक राजनीतिक षड्यंत्र के अंतर्गत अरेस्ट किया। न्यायाधीश के सामने जाकर यह कहा सीबीआई ने कि हम अमित शाह को इंटेरोगेट नहीं करना चाहते, सिर्फ़ और सिर्फ़ अरेस्ट करना चाहते हैं। उसी दिन चार्जशीट भी फ़ाइल कर दी और जेल में सड़ने के लिए अमित शाह को छोड़ दिया। बाहर यह राजनीतिक प्रपंच किया गुजरात सरकार के खिलाफ, क्योंकि तब के मुख्यमंत्री, वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अमित शाह को राजनीतिक प्रतिद्वंदी के रूप में कांग्रेस पार्टी सुनिश्चित कर चुकी थी और देख रही थी। जब अमित शाह ने अपनी बेल की गुजारिश को कोर्ट के सम्मुख प्रस्तुत किया, तब कोर्ट ने साल 2010 अक्टूबर में अमित शाह की रिहाई के वक्त जो शब्द कहे, वो आज अंग्रेजी में दोहराती हूं verbatim. Suggesting involvement of the accused is not made out for the purpose of deciding the complicity of the accused in light of character of evidence. Court ने यह प्रतिस्थापित किया कि अमित शाह के खिलाफ कोई सबूत नहीं था, लेकिन कांग्रेस की मंशा थी राजनीतिक प्रपंच करना, प्रशासनिक साधनों का दुरुपयोग करना, और कांग्रेस इस षड्यंत्र में किस कदर लिप्त थी उसका एक उदाहरण और प्रस्तुत हुआ जब अमित शाह की इस रेगुलर बेल की अपील पर न्यायाधीश के जजमेंट के बाद हमने देखा कि एक के बाद एक कांग्रेस ने न्यायालय में और न्यायालय के बाहर अमित शाह के खिलाफ बार-बार प्रहार किया। ये भी मैं प्रेस के माध्यम से राष्ट्र को बतलाना चाहती हूं कि जब स्पेशल जज सीबीआई ने अमित शाह को 30 दिसंबर 2014 में डिस्चार्ज एप्लीकेशन सुनते वक्त अपनी फाइंडिंग दी, तब 2010 के केस के संदर्भ में श्री अमित शाह के संदर्भ में जो हाईकोर्ट ने कहा उसी को दोहराते हुए ये ऐड किया कि ये केस सरासर राजनीतिक कारणों के लिए अमित शाह पर थोपा गया है। इस जजमेंट को चैलेंज किया सोनिया गांधी की किचन कैबिनेट के एक मेंबर ने, हर्ष मंदर, जो एनएसी के सदस्य 2010 में नियुक्त किए गए। एनएसी जो यूपीए के कार्यकाल में एक शैडो कैबिनेट के नाते काम कर रही थी, सोनिया गांधी के किचन कैबिनेट का एक मेंबर जाता है कोर्ट में और अमित शाह के डिस्चार्ज के खिलाफ अपील करता है।
लेकिन आज न्यायपालिका को भाजपा के कार्यकर्ताओं की ओर से आभार व्यक्त करती हूं कि कांग्रेस के षड्यंत्र को मुंह की खानी पड़ी, न सिर्फ मुंबई हाई कोर्ट में बल्कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में भी। हाल ही में जो स्पेशल कोर्ट का जजमेंट आया है, उसमें जज ने अपना जजमेंट रिकॉर्ड करते वक्त कहा कि 210 विटनेसेस को एग्जामिन किया गया, सभी प्रूफ, सभी डॉक्यूमेंट्स को पढ़ने के बाद जज का ये बयान है, जज का ये स्टैंड है कि the entire investigation was thus targeted to act upon a script to achieve the said goal and in the process of its zeal to anyhow implicate political leaders. The CBI created evidence. ये शब्द जजमेंट को पढ़ने के बाद हमने पाए। आज राष्ट्र को ये बतलाना चाहते हैं कि कांग्रेस पार्टी सत्ता में रहकर प्रशासनिक ढांचे का दुरुपयोग करके अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदियों को खत्म करने के लिए अपने पैरों तले न्याय को भी, संविधान को भी रौंदने के लिए तत्पर रहते हैं। हम सम्माननीय न्यायपालिका को न्याय के संरक्षण के लिए आभार व्यक्त करते हैं। वर्षों से चले आ रहा कांग्रेस का प्रपंच जिसको मुंह की खानी पड़ी, वो प्रपंच जिसके चलते कांग्रेस ने यह भी कहा मीडिया में कि अमित पार, अमित शाह को तो तड़ीपार घोषित किया गया था। मेरा मीडिया के मित्रों से निवेदन है, सारे डॉक्यूमेंट्स पब्लिक स्पेस में अवेलेबल हैं। अमित शाह ने स्वयं कहा कोर्ट के सामने कि अगर कांग्रेस की तब की केंद्र की सरकार को लगता है कि वो हस्तक्षेप करेंगे तो वो अपने राज्य से, अपने परिवार से दूर रहना पसंद करेंगे ताकि पूरी इन्वेस्टिगेशन की प्रक्रिया बिना किसी हस्तक्षेप के कांग्रेस कर पाए।
एक बार फिर आपके माध्यम से यही कहना चाहूंगी कि ये जजमेंट अपने आप में इस बात का प्रतीक है कि कांग्रेस पार्टी ने, कांग्रेस की अध्यक्षा विशेष तब की सोनिया गांधी ने सीबीआई के माध्यम से एविडेंस को क्रिएट किया ताकि अमित शाह को वो राजनीतिक दृष्टि से बर्बाद कर सकें। संविधान के संरक्षण में न्याय हुआ, इसके लिए हम भाजपा के कार्यकर्ता न्यायपालिका को बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं। ये आठ वर्ष जो राष्ट्रीय अध्यक्ष ने संघर्ष के गुजारे, उन आठ वर्षों में मात्र संघर्ष उनका अकेला नहीं था, उनके परिवार को प्रताड़ित किया गया, लांछन लगाए गए। और आज एक कार्यकर्ता होने के नाते मैं देशवासियों से कहना चाहती हूं कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष को उस अग्नि परीक्षा से गुजरना पड़ा, लेकिन आज न्यायपालिका के आशीर्वाद से सच राष्ट्र के सम्मुख प्रस्तुत हम कर पाए हैं। On behalf of the family of Bharatiya Janata Party at the onset, let me and my colleague in the Rajya Sabha, the media cell convener of the Bharatiya Janata Party, extend our warmest greetings on the onset of 2019 to our friends in the media and citizens around the world. Today we come to you with excerpts of a judgment by a special court of the CBI. This judgment upholds the ethos of justice. This judgment upholds the belief that truth can in no way be destroyed, and truth has won is what we, the members of the Bharatiya Janata Party, want to declare here today in conjunction with a case that was nothing but a political conspiracy by the Congress party. For in 2010, they ascertained that the then Chief Minister of Gujarat and the then Home Minister of Gujarat were nothing but purely their political adversaries. This case against Amit Shah is one of the finest examples of the lengths to which the Congress party will go to to destroy somebody that they describe as a political opponent. In 2010, the CBI comes and arrests Amit Shah. But the same day, it goes and tells a judge that we don't seek to interrogate Amit Shah, we just want him arrested. They detain him without cause. And when he applies for his regular bail, in 2010, the judge finds, and I quote, involvement of the accused is not made out for the purpose of deciding the complicity of the accused in light of the character of the evidence. The special court of the CBI today has resonated that very finding of the judge who granted regular bail to Amit Bhai Shah in 2010. The kitchen cabinet of Sonia Gandhi waged war against their political opponent, so much so that when Amit Bhai Shah brought his desire to be discharged, and during that discharge, the special court categorically recorded the following: that the applicant is apparently shown to be involved, I quote, in this case by CBI for some political reasons. This very judgment was challenged by an NEC member appointed by Sonia Gandhi in 2010. Mercifully, both in the Bombay High Court and the Honorable Supreme Court, this contention of the Congress-led attack failed. Ladies and gentlemen, I attract your attention to the judgment by the special judge who, after examining 210 witnesses and voluminous evidence, has said that the entire investigation was thus targeted to act upon a script to achieve the set goal, and in the process of its zeal to anyhow implicate political reason, uh, leaders, the CBI created evidence.
This is an example of how Congress party pursues political opponents. Create evidence, ensure that a person is arrested for no other purpose, just so that they want the person behind bars. Today, as I read out excerpts of the judgment, one can say that this was not alone the challenge faced by Amit Bhai Shah. It was a struggle endured by his family. And this is what we want to highlight to the nation, that the Congress party will spare nobody that comes in their pursuit of power. Power not so that the Congress can serve people, but power so that the Congress leadership can serve one family. मेरा इतना मानना है कि इससे पहले कि मैं किसी रीज़न को प्रिस्क्राइब करूं, आप इस जजमेंट को स्वयं पढ़ लें। सीबीआई का ये जजमेंट स्पेशल कोर्ट का 2010 से अगर आप इस पूरे केस को देखें तो 2010 में ही एक न्यायालय में स्थापित हो चुका था कि अमित भाई शाह के खिलाफ मंदगढ़ंत बातें कही जा रही हैं, राजनीतिक हथकंडे अपनाए जा रहे हैं और 8 साल के एक संघर्ष के बाद सत्य एक बार फिर प्रतिस्थापित हुआ है। मुझसे ना सुने, जजमेंट पढ़ लें। ये जजमेंट पब्लिक डोमेन में है। 210 विटनेसेस से सीधा एग्जामिनेशन के बाद जज स्वयं इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि तब सीबीआई का ध्येय सिर्फ एक था कि पॉलिटिकल कारणों की वजह से अमित शाह को प्रताड़ित करो, जेल में डालो और नरेंद्र मोदी और भाजपा की सरकार को बदनाम करो। ये शायद राष्ट्र के इतिहास में पहली बार हुआ होगा कि एक आतंकवादी को सहारा खुलेआम कांग्रेस के अध्यक्ष दे रहे हैं और एक elected office bearer in a government उसके खिलाफ इस प्रकार से षड्यंत्र बनाकर उसको जेल में डाला जा रहा है। राहुल गांधी का ट्वीट करना उनका आक्रोश नहीं, उनकी हताशा बताता है। आठ साल तक सोनिया जी के निर्देश पर अमित शाह के खिलाफ दाल नहीं गली तो निश्चित ही राहुल गांधी जी को दुख हुआ होगा। The very fact that this judgment has established that the Congress, on its instructions, tells an investigative bureau to create evidence means that the Congress believes that this is how every political party in this country functions. The very fact that the Congress dispatches its own lawyers to help Mr. Michel shows that the Congress is extremely perturbed that the truth will come to light. This is a matter which is sub judice. Best is, as a sitting cabinet minister, I do not express my personal feelings about it. But one can only say that historical relations between the Michel family and the Gandhi family are established, and the rest is left for the investigative agencies and the court of law. देखिए, क्या मंशा रही है सिर्फ राहुल गांधी की नहीं बल्कि सोनिया जी की भी और कांग्रेस पार्टी की भी, कि इन्होंने पहले से ही सुनिश्चित कर लिया था कि इनके राजनीतिक प्रतिद्वंदी कौन, और उस प्रतिद्वंदी को किसी भी तरह से हताश करो, बर्बाद करो, इस मंशा के साथ ये केस लाया गया। आज जितने नाम आपने मुझे गिनाए, उन सभी नामों के संदर्भ में जब ये लोग राजनीति कर रहे थे तब न्यायपालिका एविडेंस के आधार पर अपना जजमेंट सुना रही थी। राहुल गांधी की हताशा इस बात को अलंकृत करती है कि अगर जजमेंट उनके पक्ष का हुआ तो न्यायपालिका और न्यायाधीश अच्छा, अगर जजमेंट उनके पक्ष का ना हुआ तो फिर उसमें कोई ना कोई कमी या कोई ना कोई खोट निकालना, ये उनका एक चलन रहा है जो अब जनता भी अच्छे से समझ रही है। I am extremely surprised that you ask me this question since I don't represent the government on this dais today. But as a member of parliament from Gujarat, if you're saying that the opposition's contention is by saying Jai Hind, you're being regressive, then I would rather embrace my nation and celebrate its prominence and say Jai Hind prominently and proudly. The fact that the opposition finds it ridiculous to hail your country just shows their mentality and not that of the Gujarat government. But like I said, this is not a platform for the government, this is a platform for the party. The best respondents to this particular question will be the government of Gujarat.
जो मुझसे प्रश्न किया गया वो ये कि विपक्ष को ये लगता है जय हिंद बोलना मतलब रूढ़िवादी होना, तो मैं एक नागरिक के नाते कहना चाहती हूं कि मां भारती की जय जयकार करना अगर विपक्ष को ये लगता है रूढ़िवादी सोच का एक प्रतीक है, तो मुझे रूढ़िवादी होना स्वीकार है। जय हिंद कहने में मुझे कोई लज्जा नहीं। विपक्ष को क्यों लज्जा आती है जय हिंद कहने से, या आप विपक्ष से पूछिए। ऐसा तो भाई साहब कोई नोट नहीं है जो मुझे दे रहे थे मिशेल साहब, वो तो उनसे पूछिए जिनके पास नोट आ रहा था कि ऐसा क्या है कि वो अचानक से इतने घबरा गए। ना मैं इटालियन हूं, ना मेरे बेटे का नाम आर से शुरू होता है। Thank you so much.